साधु साधु, अद्भुत श्रीहरि।
नारायण नारायण, उत्तम, अति उत्तम। ऐसी अद्भुत लीला देखने के पश्चात देवराज इंद्र हम भी अभिभूत हो गए हैं। केशी का वध करने के पश्चात श्री नंदलाल पृथ्वी लोक पर केशव के नाम से भी जाने जाएंगे। नारायण नारायण।
उत्तम, अति उत्तम नाम है ये देवर्षि।
ये नाम आपका भी हो सकता था। हाँ हाँ देवराज इंद्र, हम सत्य कह रहे हैं। यदि आप केशी से युद्ध करके उसे पराजित करके उसका वध करते तब, किंतु यह आपके वश की बात नहीं। नारायण नारायण।
कृष्णा तुम? वो असुर कहाँ गया जिसने मुझ पर आक्रमण किया था?
चिंतित मत हो शुरायु, अश्व था ना, जहाँ हरी घास दिखी होगी वहां चढ़ने चला गया होगा। अब घर चलें, हमारे लिए माखन तैयार होगा।
सुरायो अभी तक नहीं लौटा। इतना विलंब उसने अभी तक नहीं किया। नंदरानी, ये सब आपके लाडले की वजह से हुआ है। सारी कपट वो ही करता है। यदि अब उसने क्षमा नहीं मांगी तो समस्त गोकुल को इसका परिणाम भुगतना होगा।
आज सूर्यास्त के पश्चात खेत खलियान, पेड़ पौधे मरुस्थल में परिवर्तित हो जाएंगे, परिवर्तित हो जाएंगे।
ये ऋषिवर का शाप ही है जो हरी भरी धरती मरुस्थल बन गई।
देखो का नहीं ये भूमि, ये मरुस्थल में कैसे बदल गई?
नारायण नारायण। महाबली महापराक्रमी कंस को हमारा प्रणाम। महाराज, आपकी सहनशीलता और आपका पराक्रम निश्चित ही प्रशंसनीय योग्य है। क्या हुआ महाराज? कीजिए ना, अभ्यास कीजिए, क्योंकि शीघ्र अति शीघ्र ही आपको इस अभ्यास की आवश्यकता पड़ने वाली है, जब आपका सामना केशव के साथ होगा। नारायण नारायण।
क्या कहा तुमने? हाँ? केशव। <laughs> तुम उस छलिया विष्णु के साथ रह रह करना अपनी मर्यादा भूल चुके हो नारद। इस समय सर्वशक्तिशाली महाराज कंस के समक्ष खड़े हो, बोलना मत। तो वैसे ये केशव है कौन जो मेरे समक्ष खड़े रहने का साहस रख सकता है? है कौन ये केशव?
जिसने केशी को जीवन मृत्यु के चक्र से हमेशा हमेशा के लिए मुक्त कर दिया, वही जिसने केशी का वध किया।
असंभव! देखो नारद, मेरा समय व्यर्थ ना करो, मुझे बताओ कि केशव है कौन?
नारायण नारायण। अब इतना शक्तिशाली, इतना साहसी तो केवल महान कंस का भांजा ही हो सकता है ना? महाराज, आप अपने भांजे कृष्ण को भूल गए? एक अद्भुत महान मनुष्य को अपने जीवन के आरंभ और अंत का ज्ञात होना आवश्यक है महाराज। नारायण नारायण।
नहीं नहीं नहीं!
इसी क्षण तुम ऋषिवर से क्षमा मांगोगे।
किंतु मैया, मैंने तो कुछ भी अनुचित नहीं किया।
अच्छा, तूने कुछ किया ही नहीं। कान्हा, तेरी एक छोटी सी भूल के कारण हम सब के लिए कितनी बड़ी समस्या उत्पन्न हो चुकी है। कान्हा, ये कोई साधारण माखन चोरी नहीं है। तुझे अपनी त्रुटि के लिए इसी क्षण ऋषिवर से क्षमा मांगनी होगी।
मैया, मैं सत्य बोल रहा हूँ। मैंने कुछ नहीं किया और मैं ये सिद्ध कर सकता हूँ।